हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं गायत्री आसेरी। आज मैं आपके लिए आ, सर्दियों के लिए प्लाजो की कटिंग और stitching बताने वाली हूँ, वो भी बड़े इजी मेथड से। जो पहली बार कटिंग कर रही है, पहली बार बना रहा है, वो भी इसको बड़ी आसानी से बना लेगा। और इसमें मैं कुछ सिलाई से जुड़ी बारीकियाँ भी बताने वाली हूँ, तो इसलिए आप वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। मेरे पास ये गर्म कपड़ा है जो दो मीटर से थोड़ा ज़्यादा कपड़ा है, क्योंकि जो वो मार्केट वाले जो गर्म कपड़े आते हैं वो फुल साइज़ में ही आते हैं। तो मेरा ये दो मीटर से थोड़ा ज़्यादा कपड़ा है और नीचे मेरे बॉर्डर बनी हुई है एक तरफ, तो मैंने कपड़े को यहाँ पे डबल करके रखा हुआ है। और इसका मैं आपको पहना भी बताऊंगी, ये मेरा कितना पहना है इसके, यानी कि इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है, अर्ज कितना है इसका। तो मेरे इस कपड़े का जो अर्ज है वो अट्ठाईस इंच का है। तो आप इस मेथड के द्वारा किसी भी कपड़े से बना सकते हो। मेरा यहाँ पे ये बुलन का कपड़ा है, तो मेरा नीचे से ये बॉर्डर बना हुआ है और मैंने सीधा भाग अंदर की तरफ रखा है और उल्टा भाग ऊपर की तरफ रखा है। सबसे पहले कपड़े को आपको डबल करना है और उसको फोर फोल्ड करना है। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पे कपड़े को फोर फोल्ड कर लिया, खुला भाग आपकी तरफ है, बंद भाग मेरी तरफ है। और नीचे भी मैंने ये बॉर्डर को अच्छी तरह से सेट कर लिया है। तो आपको चेक कर लेना, यदि आपका बॉर्डर वाला कपड़ा हो तो नीचे आपका जो है बॉर्डर आगे पीछे नहीं होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे अच्छी तरह से इसको सेट करके रख लिया है। अब इसके बाद जो नीचे मेरा कपड़ा बचा है वो मोड़ने के लिए वो मेरा कम ही बचा है, कम कपड़ा है, तो आप अलग से पट्टी भी लगा सकते हो या फिर इसी को ही फोल्ड कर सकते हो। और अब इसके बाद आपको लंबाई का निशान लगाना है और जो बॉर्डर बनी हुई है वहीं से आपको लंबाई का निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पे लंबाई का निशान लगाऊंगी। तो मैंने इस पर ये निशान भी लगा लिया है। इस निशान को आपको सीधा कर लेना है और इस निशान को लगाने के बाद आपको ऊपर की तरफ भी दो इंच और एक्स्ट्रा लेना है नेफे के लिए, जो इलास्टिक में जाएगा मोड़ने के लिए। तो यहाँ पे मैं दो इंच रखूँगी, आप चाहो तो यहाँ पे दो दो की जगह ढाई इंच भी रख सकते हो, लेकिन मैं दो ही रखी हूँ क्योंकि मुझे डेढ़ इंच चौड़ी इलास्टिक डालनी है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि आप डेढ़ इंच चौड़ी इलास्टिक डालिए, वो कंफर्टेबल रहती है। तो देखिए दो इंच की इलास्टिक ज़्यादा चौड़ी हो जाती है। अब इसके बाद आपको कमर का निशान लगाना है। तो जितनी भी आपकी हिप साइज़ रहती है उसको आपको फोर से डिवाइड करना है और उसके बाद उसमें दो इंच और ऐड करना है। तो यहाँ पे छत्तीस हिप है, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो आता है नौ इंच, नौ में दो इंच और ऐड करेंगे तो आता है ग्यारह इंच। तो मैं यहाँ पे ग्यारह इंच का निशान लगाऊंगी कमर में, तो दो इंच और ऐड करूँगी। और ये मैं जो बता रही हूँ लूजिंग, वो सभी साइज़ के लिए आप यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे दो इंच की लूजिंग रखी, यानी कि दो इंच ऐड किया। यदि आपको ज़्यादा चाहिए तो आप ढाई इंच भी रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ग्यारह इंच का निशान लगाया है। अब इसके बाद आपको आसन का निशान लगाना है। तो ऊपर से आपको जो है इलास्टिक वाला जो आपने ऐड किया था दो इंच, उसको छोड़ना, उसके बाद आपको आसन का निशान लगाना है। और जितनी भी आपकी हिप साइज़ रहती है उसको फोर से डिवाइड करना है, उसमें भी आपको दो इंच प्लस करना है। अगर आपको ज़्यादा आसन चाहिए तो आप ढाई इंच भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे दो इंच ही रखा है, तो ग्यारह इंच का निशान लगाया है, यानी कि जितना मैंने ऊपर लिया है उतना ही मैंने नीचे लिया है।
अब इसके बाद आप दूसरी तरफ से भी चेक कर लीजिएगा कि ये ग्यारह इंच आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब आसन वाले निशान को आपको मिला देना है और नीचे आप निशान को सीधा कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपको ख़ास ध्यान रखना है कि यदि आपका साइज़ कम है तो आप डेढ़ इंच रखोगे, यदि आपका साइज़ मीडियम है तो दो इंच रखोगे, यदि ज़्यादा है यानी कि चालीस तक है तो या ढाई या तीन इंच रखोगे। तो मैं यहाँ पे डेढ़ इंच का निशान लगाऊंगी और निशान लगाने के बाद आपको गुलाई कर देनी है, ठीक है। अब इसके बाद नीचे मोरी के लिए निशान लगाना है, जितनी भी आपकी मोरी है उसका निशान लगाना है। एक इंच आपको सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लेना है, उसका निशान लगाना है। और अब जो मार्जिन के लिए जो निशान लगाया है उस निशान को और आसन वाले निशान को आपस में मिला देना है। यदि आपके पास लेग शेपर है तो आप लेग शेपर की सहायता इस प्रकार निशान लगा दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि मैंने लेग शेपर को ऊपर की तरफ ज़्यादा रखा है। यदि आपके पास लेग शेपर नहीं है तो आप इंची टेप से कैसे निशान लगाओगे इसके बारे में मैं भी आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले आपको इंची टेप से इस प्रकार सीधा निशान लगा लीजिएगा, जैसे आप लगाते हो। इस प्रकार सीधा निशान लगाने के बाद उसको हल्का सा कर्व देते हुए मिलाना है। तो पहले मैंने यहाँ पे सीधा निशान लगाया है, तो इस प्रकार मैंने सीधा निशान लगाया। इसके बाद आपको अंदर की तरफ से इस प्रकार कर्व दे देना है, तो इसकी शेप अपने आप ही आ जाएगी। तो अब इसके बाद इसकी कटिंग कर लेनी है। तो आप चाहो तो ये गिदरी वाली जो साइड है वहाँ पे आप सीधा भी रख सकते हो। और ये प्लाजो बहुत ही आसान है, आप बड़ी आसानी से इसको बना सकते हो। जो बिगिनर्स है ना वो भी इसको पहली बार में ही बना लेगी। तो मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब इसके बाद जो ऊपर दो इंच का निशान लगा है वहाँ पे भी आप नोचस लगा दीजिए, क्योंकि यहाँ से जो है कपड़ा फोल्ड करना है। अब ये जो है दो पार्ट में हो चुके हैं। सबसे पहले आपको इस पर उल्टे का निशान लगाना है, जो मैं हर बार बताती हूँ, कपड़े पे पहले आपको उल्टे का निशान लगाना ज़रूरी है। अब ये दो पार्ट हो चुके हैं। अब इसको आपको उल्टा फोल्ड करना है, आसन को आसन से इस प्रकार मिलाना है, दोनों को अलग अलग। तो देखिए यदि आप सिलाई सीख रहे हो तो सबसे पहले आप इस प्रकार का प्लाजो बनाइएगा, क्योंकि ये प्लाजो बहुत ही आसान है और आप जब इसको बनाओगे और ये बन भी जाएगा और आप में कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। अब इसके बाद आपको गिदरी की सिलाई लगा लेनी है। तो मैं इस पर आपको सिलाई लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। तो मैंने इस पर ये गिदरी की सिलाई भी लगा ली है। अब इसके बाद आपको करना क्या है, इससे सीधा तरीका बताती हूँ मैं आपको। एक पीस को लेना है, उसको आपको उल्टा कर लेना है, ठीक है। अब इसको उल्टा करने के बाद क्या करेंगे, इसको जो दूसरा पीस है इसका उसके अंदर इसको डाल देंगे। तो डालने के बाद इसका जो आसन है वो अच्छी तरह से स्टिच हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो मैंने इसको इसके अंदर डाल दिया है। अब इसके बाद आपको सिलाई को सिलाई से मिलाना है, दोनों की जो गिदरी वाली सिलाई है उसको मिलाना है और इस प्रकार इसको अच्छी तरह से सेट कर लेना है। तो अब इसके बाद इसको सिलाई से सिलाई से मिलाते हुए आपको पूरे में इस ये जो आसन वाली सिलाई लगा देनी है। तो मैं इस पर पूरे पे ये पहले सिलाई लगा लेती हूँ।
तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद क्या करना है, इसके पीस को बाहर निकाल लेना है, जो दूसरा इसका पार्ट है। तो इस प्रकार ये ये निकल जाएगा और ये इस प्रकार ये स्टिच हो जाएगा। तो है ना कितना आसान तरीका। अब इसके बाद जो ऊपर वाला जो कपड़ा बचा हुआ उसको आपको थोड़ा फोल्ड करते हुए ऊपर से सिलाई लगानी है। इससे क्या होगा, जो इसके धागे हैं वो बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। आपको कैसा करना है, तो देखिए मैंने यहाँ से थोड़ा सा इसको फोल्ड किया है, ऊपर से आपको सिलाई लगानी है। तो इससे ये जो है इसकी गुम सिलाई हो जाएगी और इसके धागे भी ये बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे, क्योंकि ये वुलन का कपड़ा है जिसके धागे भी ज़्यादा निकलते हैं और इसमें आपको क्या है इंटरलॉक करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये फिनिशिंग के साथ ये आसन स्टिच हो जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको ख़ास बात बताना चाहूँगी कि जो इसकी जो गोलाई है ना, वहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ा कट लगा लेना है। यदि आप कट लगा के इसको फोल्ड नहीं करोगे ना तो यहाँ पे आपकी चुन्नट बन जाएगी, झोल बन जाएगा, झोल आएगा। तो यहाँ पे आपको पहले थोड़ा थोड़ा कट लगा लेना है और यहाँ पे कट लगाना ज़रूरी है, उसके बाद ही इसकी जो है फिनिशिंग के साथ सिलाई आती है। तो देखिए कुछ छोटी छोटी बातें होती है जो बारीकियाँ होती हैं जो बिगनर्स को जाना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उनको जब ये इन बातों का पता होगा तभी तो वो फिनिशिंग के साथ स्टिच कर पाएगी कोई भी ड्रेस को। तो मैंने इस पर ये सिलाई भी पूरे पे लगा दी है और ये जब ये सिलाई लगी ना, बड़ी फिनिशिंग के साथ इस पर सिलाई लगेगी तो वो आपको मैं दिखा देती हूँ। तो देखिए ये कितनी फिनिशिंग के साथ अटैच हुआ है, इनकी कहीं से भी आपको धागा नहीं दिखाई देगा। तो मैं इसी प्रकार सिलाई लगाती हूँ आसन पे, आप भी इसी प्रकार सिलाई लगाइएगा। अब इसके बाद जो दो इंच का आपने कपड़ा ऊपर फोल्ड करने के लिए निशान लगाया था, पहले उस पर आपको निशान लगाना है, वो भी सीधी तरफ, क्योंकि पहले उल्टी तरफ निशान लगा हुआ था। ये मैं बातें जो बता रही हूँ वो बिगनर्स के लिए बता रही हूँ, ताकि वो अच्छी तरह से इस प्रकार ऊपर से कपड़ा फोल्ड कर सके इलास्टिक डालने के लिए। तो मैंने ये दो इंच का निशान लगा लिया। अब इसके बाद उसी कपड़े को जो निशान लगा उतना ही आपको कपड़े को फोल्ड करना है, नीचे थोड़ा फोल्ड करने के बाद और बीच में से आपको दो इंच जो है छोड़ना है, वहाँ पे आपको सिलाई नहीं लगानी है और पूरे राउंड में आपको सिलाई लगा देनी है। तो मैं आपको इस पे पूरे पे सिलाई लगा कर भी दिखा देती हूँ कि आपको सिलाई कैसे लगानी है, क्योंकि जो बिगनर्स होती है, कई बिगनर्स ऐसे भी होती है जिनको इस प्रकार सिलाई लगाना भी नहीं आता है। तो आपको इस प्रकार सिलाई लगानी है, थोड़ा थोड़ा कपड़ा फोल्ड करते हुए, जैसे सलवार के नेफे में लगाते हो सेम उसी तरीके से ही लगानी है। तो मैं इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो मैंने ये पूरे पे सिलाई लगा ली और मैंने दो इंच बीच में से छोड़ा। अभी इसमें आपको इलास्टिक डालना है, वो कितना लेना है इलास्टिक आपको किस हिसाब से लेना है, जितनी भी आपकी कमर है उसमें आपको तीन इंच कम करना है इलास्टिक। तो मेरा यहाँ पे बत्तीस इंच कमर है तो मैं यहाँ पे उनतीस इंच का इलास्टिक लूँगी, ठीक है। तो मैंने ये उनतीस इंच का निशान लगा लिया है। आप चाहो तो चार इंच भी कम कर सकते हो, क्योंकि चार इंच कम करते हैं तो इलास्टिक थोड़ा टाइट हो जाता है। मैं तीन इंच ही कम करती हूँ। जो मैंने निशान लगाया है तो मैं दूसरी तरफ थोड़ा निशान लगाऊंगी, क्योंकि मेरा आ, मुझे ऐसे गड़बड़ ना हो जाए कि वो दूसरी तरफ से इलास्टिक ना डल जाए। ये आप खास ध्यान रखिएगा इस बात को। तो मैंने इसमें ये पिन लगा ली। इसके बाद इलास्टिक को इसके अंदर डालना है और बाहर निकाल लेना है। और जो ये तरीका है इलास्टिक डालने का, ये सबसे ईजी तरीका है।
तो मैं आपको इजी तरीके से बता रही हूँ। तो मैंने इसमें इलास्टिक डाल दिया है। अब इसके बाद जो निशान लगा हुआ है वहीं पे आपको इलास्टिक को दूसरे कोने को इस पर रखना है। इस प्रकार निशान आपका अंदर की तरफ होना चाहिए और ऊपर से आपको सिलाई लगा लेनी है। तो इस प्रकार ये आ, सिलाई लग जाएगी। इस पर आपको पक्की यानी कि डबल सिलाई लगानी है। तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद जो एक्स्ट्रा इलास्टिक है उसको आप कट कर लीजिएगा। तो मैंने एक्स्ट्रा इलास्टिक को कट कर लिया। अब इसके बाद इलास्टिक को अंदर ले लेना है और ऊपर से जो आपका खुला रहा है उस पर आपको सिलाई लगानी है। और वो कैसे लगानी है, जब भी आप सिलाई लगाओगे जो आपका इलास्टिक है अंदर की तरफ वो आपके सिलाई में बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है। तो मैं इस पर ये सिलाई लगा लेती हूँ। तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा ली। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरह से छटक कर लेना है। इससे आपका इलास्टिक सेट हो जाएगा और ऊपर से आपको राउंड में सिलाई लगानी है। वो कैसे लगानी है, पहले आपको आसन वाली सिलाई को आपस में मिलाना है। तो यहाँ पे ये कुछ बारीकी हैं, आपको ज़रूरी पता होना चाहिए। तो इस प्रकार आपको सेट कर लेना, देख लेना है कि आपकी सिलाई बीच में सेंटर में होनी चाहिए। उसके बाद ही आपको पूरे गुलाई में सिलाई लगानी है इलास्टिक के ऊपर। ऐसा करने से क्या होगा कि जो आपका प्लाजो है वो टेढ़ा नहीं होगा, आगे पीछे नहीं होगा, तिरछा नहीं होगा। तो ये ख़ास ट्रिक है, क्योंकि जब कई क्या करते हैं कि जो बीच वाली जो आसन वाली सिलाई होती है उसको आपस में नहीं मिलाते हैं और ऊपर से सिलाई लगा देते हैं, इससे प्लाजो घूम जाता है। तो मैंने इस पर ये सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद नीचे बॉटम की तरफ आपको सिलाई लगानी है, फोल्ड करना है। तो आप चाहो तो यहाँ पे एक्स्ट्रा पट्टी भी लगा सकते हो अगर आपको चौड़ी पट्टी चाहिए तो, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगी। मैं नीचे से इसी को ही थोड़ा थोड़ा फोल्ड करने के बाद पूरे राउंड में मैं सिलाई लगा दूँगी। तो आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार जैसा चाहो वैसा कर सकते हो। मैं आपको पूरे राउंड में सिलाई लगाने के बाद फाइनल लुक दिखाती हूँ इसका। तो मैंने यहाँ पे ये इसको बॉटम को भी नीचे से राउंड में स्टिच कर लिया है। बड़ी फिनिशिंग के साथ इसकी सिलाई आई है और मैंने थोड़ा थोड़ा ही फोल्ड किया है और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो इस प्रकार ये बड़ी फिनिशिंग के साथ प्लाजो मेरा बना है और मैंने यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दी है, कुछ बारीकियाँ भी बताई है। तो आप देखिए ये जो इसका आसन है वहाँ पे आपको कोई भी धागा दिखाई नहीं देगा, बड़ी फिनिशिंग के साथ इसकी सिलाई आई है। आप भी एक बार इसी प्रकार आसन को स्टिच कीजिएगा और नीचे से भी आपका आसन आगे पीछे नहीं होगा। तो ये सबसे बेस्ट तरीका है प्लाजो के आसन को स्टिच करने का। तो इस प्रकार मैंने आपको पूरी जानकारी के साथ प्लाजो की कटिंग और stitching दोनों ही बताई है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, शेयर भी करना है। और यदि आप इस वीडियो को Facebook से देख रहे हो तो चैनल को फॉलो करना है, नोटिफिकेशन को ऑन करना है, क्योंकि मैं इसी चैनल में सिलाई से जुड़ी हर एक प्रकार की वीडियो बारीकियों के साथ आपके लिए लाती रहूँगी, क्योंकि मेरा काम आपको सिलाई सिखाने का है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।